फ्रेंड्स, chsl का तीन तारीख से जो है इसका फॉर्म फिल शुरू हो गया है, दस तारीख तक जो है यहाँ पे चलने वाला है। अगर आपने अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया है तो जल्दी से फॉर्म फिल कर दीजिए। यहाँ पे exam date भी दिया गया है कब जो है इसका आपका जो आपका कंप्यूटर बेस्ड टायर वन exam होगा वो आपका सोलह तीन में सोलह तीन से लेकर सत्ताईस तीन तक जो है exam होगा। एंड टायर टू जो exam होगा ये आपका अट्ठाईस सिक्स जो है यहाँ पे डेट दिया गया है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि इसका जो syllabus रहता है, क्या कुछ syllabus रहता है, कहाँ पे कौन से पोस्ट के लिए आपको जो है skill test देना होगा, कहाँ पे आपका typing test है, वो सारे कुछ जो है हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो फिर चलिए आगे वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। पहले आप यहाँ पे पोस्ट को देख लीजिए, यहाँ पे कौन से कौन से पोस्ट में यहाँ पे रिक्रूटमेंट होता है। पहले में आपका आता है लोअर डिवीजन क्लर्क अथवा या फिर आपका कह लीजिए जूनियर सेलेक्ट टीचर असिस्टेंट। यहाँ पे ये हो गया आपका पास। नेक्स्ट जो आपका पोस्ट आता है पोस्टल असिस्टेंट, स्पोर्टिंग असिस्टेंट, उसके बाद में आता है आपका डाटा एंट्री ऑपरेटर। ये तीनों पोस्ट में जो है यहाँ पे रिक्रूटमेंट होता है, यहाँ पे ये तीनों पोस्ट में ही यहाँ पे भर्ती होते हैं। तो चलिए अब देख लेते हैं हम यहाँ पे syllabus के बारे में क्या कुछ आपका टायर वन में syllabus रहता है। उम्मीद करता हूँ आप सबको यहाँ का जो एज क्राइटेरिया रहता है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहता है, सारा कुछ आपको ज़रूर पता होगा। यहाँ पे एज क्राइटेरिया की बात किया जाए तो अठारह साल के उम्र अगर आपका हो गया तो जो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। एंड ट्वेल्थ स्टैंडर्ड अगर ट्वेल्थ पास हो गया तभी जो है आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सब आपको मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको पता ही होगा। तो यहाँ पे एग्जामिनेशन स्कीम को देख लीजिए, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन कैसे जो ये exam होने वाला है। The examination will be consist of computer based examination. Computer based exam होगा आपका, कंप्यूटर में आपका exam देना होगा। पहले में आपका होगा टायर वन, उसके बाद होगा आपका टायर टू जो होगा, टायर टू जो होता है वो आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है। उसके बाद में आपको देना होगा skill test और तो या फिर कह सकते हैं जिसे आप कह सकते हैं typing test. ये तीनों exam से आपको गुजरना होगा, ये तीनों exam में आपको जो है क्वालिफाई करना होगा। पहले में आता है आपका कंप्यूटर बेस्ड जो टायर वन exam होता है। टायर वन exam में अगर आप कम क्वालिफाई करते हैं तो उसके बाद में आता है आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर आएगा। डिस्क्रिप्टिव पेपर में आपको क्वालिफाई होना होगा। उसके बाद में आपका आएगा यहाँ पे skill test. मेन जो exam होता है आपका टायर वन का exam ही यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड महत्वपूर्ण होता है। अब इस टायर वन में क्या कुछ यहाँ पे syllabus है, यहाँ पे आप सारा कुछ देख सकते हैं कि वेरियस आपके वेरियस शिफ्ट में exam लिया जाएगा, इसलिए जो है यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन होने वाला है। तो कोई भी चिंता करने की बात नहीं है कि आपके शिफ्ट में टफ क्वेश्चन आया है, किसी और के शिफ्ट में जो है इजी क्वेश्चन आया है, इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं आएगा क्योंकि सारे जो है exam में आपका नॉर्मलाइजेशन होने वाला है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आपका टायर वन का syllabus देख लीजिए। टायर वन में जो exam होगा आपका टोटल की बात की जाए तो टोटल आपके दो सौ मार्क के ऊपर टायर वन का exam होगा, जहाँ पे दो सौ मार्क में से आपका पच्चीस क्वेश्चन रहेगा इंग्लिश से, इंग्लिश के पच्चीस क्वेश्चन पचास मार्क, एक एक क्वेश्चन दो मार्क करके रहेगा। ठीक उसी तरह जनरल इंटेलिजेंस, जनरल इंटेलिजेंस यानी कि रीजनिंग के बात करा जा रहा है यहाँ पे। इसके साथ साथ यहाँ पे नेक्स्ट में आपका मैथमेटिक्स से आपका पच्चीस क्वेश्चन रहेगा and general awareness current affairs यहाँ से आपका पच्चीस क्वेश्चन रहने वाला है।
अब यहाँ पे टायर वन का जो Exam होगा ये आपका ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आएंगे, सारे कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप आएंगे कि एंड बोथ जो पेपर आपका पहला जो पेपर इंग्लिश का पेपर है, इंग्लिश सबके लिए इंग्लिश लैंग्वेज में ही रहेगा। उसके बाद जो आपका ये पेपर सेकंड हो गया, पेपर थ्री हो गया, पेपर फोर, ये चारों पेपर जो है आपका बोथ लैंग्वेज यानी कि इंग्लिश एंड हिंदी दोनों में ही रहेगा। इसके अलावा और कोई भी लैंग्वेज में यहाँ पे नहीं रहने वाला है फ्रेंड्स। यहाँ जो ये नेगेटिव मार्क की बात किया जाए तो नेगेटिव मार्क आपका जीरो पॉइंट फाइव जीरो जो है एक क्वेश्चन गलत करने से ये नेगेटिव मार्क यहाँ पे दिया गया है। अगर आपका जब आंसर की जब निकल के आएगा उसके बाद जो है आप ऑब्जेक्शन भी कर सकते हैं किसी भी क्वेश्चन में। अगर आपको लगता है कि ये क्वेश्चन सही होना चाहिए था, ये क्वेश्चन सही है एंड जो है यहाँ से आपका गलत हो गया है कि आपने सही टिक किया है लेकिन कमीशन के द्वारा वहाँ से गलत दिया गया है, तो उसके बाद आप ऑब्जेक्शन भी कर सकते हैं। उसके ऑब्जेक्शन के लिए जो है आपको एक पर क्वेश्चन, एक क्वेश्चन के लिए आपको सौ रुपया करके पे करना होगा। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं, ये हमारा टायर वन हो गया। अब टायर वन में जो सारा आपका syllabus रहता है, इंग्लिश में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आता है, जनरल इंटेलिजेंस में कहाँ से आता है, अरिथमेटिक से कहाँ से आता है। तो यहाँ पे इंग्लिश का जो सारे क्वेश्चन रहता है आपका एरो डिटेक्शन हो गया, फिल इन द ब्लैंक्स हो गया, आपका सिनोनिम्स हो गया, एंटोनिम्स हो गया, स्पेलिंग डिटेक्शन हो गया, मिसस्पेल हो गया, आपका आइडियम फ्रेजेस होगा, वन वन वर्ड सब्सटीट्यूशन से क्वेश्चन रहेगा, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस से क्वेश्चन रहेगा, क्लॉज से यहाँ पे क्वेश्चन रहेगा। तो सारे कुछ जो है इंग्लिश में जो कुछ भी रहता है वो सारे वहाँ से आपका यहाँ पे Exam में क्वेश्चन आने वाला है। ठीक उसी तरह रीजनिंग की बात की जाए तो रीजनिंग सारे कॉम्पिटिटिव Exam में जो भी सारे रीजनिंग आता है आपका वर्बल नॉन वर्बल हो गया, उसके साथ साथ आपका रीजनिंग की जो आपका डायग्राम का जो सारे क्वेश्चन रहता है, कोडिंग डिकोडिंग का जो रहता है आपका, नंबर सीरीज का जो सारे क्वेश्चन रहता है, फिगर का जो सारे क्वेश्चन रहता है, क्लॉक का जो सारे क्वेश्चन है, उनमें से ही यहाँ पे क्वेश्चन बनने वाला है। फिर बहुत ही आसान एंड इजी इजी क्वेश्चन आता है, ज़्यादा कुछ टफ लेवल के क्वेश्चन यहाँ पे नहीं आता है। अब यहाँ पे मैथ की बात की जाए तो मैथ में आपका नंबर सिस्टम हो गया, नंबर सिस्टम से आपका शुरू हो रहा है नंबर सिस्टम, उसके बाद में आपका रेशियो प्रोपोर्शनल हो गया, स्क्वायर रूट हो गया, एवरेज हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, आपका पार्टनरशिप एंड हो गया, मिक्सर एलिगेशन हो गया, टाइम एंड डिस्टेंस हो गया, वर्क एंड टाइम हो गया, इनमें से क्वेश्चन आएगा। अलजेब्रा से आपका क्वेश्चन आएगा, जियोमेट्री से आपका क्वेश्चन आएगा, मेंसुरेशन से आपका क्वेश्चन आएगा यहाँ पे, and trigonometry and statistical chart. Statistical chart कहाँ पे होता है, ये वाला जो है आपका डाटा इंटरप्रिटेशन, डाटा इंटरप्रिटेशन से आपका एक क्वेश्चन आएगा, एक क्वेश्चन में आपका वहाँ पे कम से कम जो है पाँच नंबर रहता है। तो ये वाला डाटा इंटरप्रिटेशन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, यही जो जगह है आपके लिए जो है इंपॉर्टेंट जगह बन जाता है। सारे में ज़्यादातर फ्रेंड जो है एक ही स्कोर करते हैं, लेकिन यहाँ पे स्कोर करना थोड़ा टफ होता है, यही पाँच नंबर आपके लिए जो है गेम चेंजर रह सकता है। अब जनरल अवेयरनेस की बात की जाए तो जनरल अवेयरनेस में आपके सारे कुछ पढ़ना होगा, current affair, geography, history, politics, सब कुछ यहाँ पे आपको पढ़ना होगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आपका टायर टू का। टायर टू जो होगा आपका ये डिस्क्रिप्टिव टाइप पेपर होगा। डिस्क्रिप्टिव यानी कि आपको पेन एंड पेपर से आपको लिखना होगा, ये कंप्यूटर बेस नहीं होगा, कंप्यूटर में जाके ये आपको नहीं देना होगा। तो इससे आपको सौ मार्क का जो है ये क्वेश्चन होगा पेन पेपर मोड, यानी कि आपको पेन एंड पेपर दे के आपको यहाँ पे लिखना होगा। तो इसका ड्यूरेशन क्या है, वन आवर।
वन आवर एक घंटा जो है इसका ड्यूरेशन रहेगा। यहाँ पे आपका twenty minute comprehensive time for the आपका अगर किसी भी कैंडिडेट अगर पीएच जो है हैंडीकैप्ड है तो उनको जो है ट्वेंटी मिनट ज़्यादा कुछ टाइम दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना होता है, पेपर में आपको लिखना होगा, राइटिंग स्किल में आपका ऐसे लिखना होगा 200 वाट के बीच में, या फिर आपको लेटर लिखना होगा डेढ़ सौ से ढाई सौ वाट के बीच में। ये टायर जो टू है ये एकमात्र सिर्फ जो है आपका क्वालिफाइंग मार्क है। यहाँ पे आपका क्वालिफाइंग मार्क अगर बात की जाए तो थर्टी थ्री परसेंटेज, यानी कि दो सौ सौ में से आपको सिर्फ थर्टी थ्री नंबर यहाँ पे लाना होगा। थर्टी थ्री नंबर अगर आप ला रहे हैं तो आप जो है यहाँ पे क्वालिफाई कर जाएंगे। यहाँ पे कोई भी आपका कट ऑफ वारी कुछ नहीं होगा। पहले वाले टायर वन में आपका कट ऑफ होगा एंड टायर टू में आपको सिर्फ जो है यहाँ पे क्वालिफाई करना है। तो यहाँ पे क्वालिफाई करने के लिए आपको तैंतीस मार्क लाना ज़रूरी है, सौ में से थर्टी थ्री मार्क आपको यहाँ पे लाना होगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे टायर थ्री, ये वाला में आप क्रॉस करके तब आएंगे आप टायर थ्री में। टायर थ्री में आपका आता है skill test and typing test. Skill test किन के लिए है? skill test जो होगा ये आपका डाटा एंट्री ऑपरेटर जो है, डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो है यहाँ पे आपका skill test होना पड़ेगा। Skill test mandatory for the data entry operator. देख सकते हैं यहाँ पे डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए skill test जो है मैंडेटरी है। तो यहाँ पे डाटा एंट्री स्पीड क्या कुछ दिया गया है, आठ हज़ार दिया गया है। आठ हज़ार की description per hour on computer, एक घंटे में आपका आठ हज़ार की डिस्क्रिप्शन यहाँ पे देना होगा। And the speed of the आठ हज़ार keywords per hour on the computer will be adjust on the base of the current entry of the keyword as per the given passage. The duration for the test is fifteen minute. तो आपका जो ड्यूरेशन रहेगा एक घंटा का ये Exam नहीं होने वाला है, आपका पंद्रह मिनट का ही जो Exam होगा। इन इसी पंद्रह मिनट में आपको दो सौ से लेके दो हज़ार से लेके जो है दो हज़ार दो सौ तक जो है की डिस्क्रिप्शन यहाँ पे टाइप करना होगा। अब यहाँ पे आगे बात कर लेते हैं, यहाँ पे आपका typing test किन्हें देना होगा। typing test जो देना होगा आपको लोअर डिवीजन क्लर्क हो गया, जे एस ए हो गया, पोस्ट हो गया, पोस्टल असिस्टेंट, स्पोर्टिंग असिस्टेंट, बाकी जो तीन और जो बाकी दो पोस्ट है उन दो पोस्ट में आपको टाइपिंग स्पीड यहाँ पे देना होगा। यहाँ पे आपका टाइपिंग स्पीड क्या रहने वाला है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे टाइपिंग स्पीड क्या करना होगा आपको, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप चाहे तो आप हिंदी में भी टाइप कर सकते हैं, चाहे आप इंग्लिश में भी टाइप कर सकते हैं, दोनों आपके पास ऑप्शनल रहेगा, हिंदी या फिर जो है आप इंग्लिश। ये आप जो है जब आप फॉर्म फिल करेंगे वहाँ से आप जो है सिलेक्ट कर पाएंगे, वहाँ से भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, ये वाला देख लीजिए यहाँ पे the medium of the typing test Hindi और English. The candidate will have to option of the medium of typing test that is either Hindi और English in the online application form. Online application form में ही जो है आपका ऑप्शन दिया जाएगा कि वहाँ पे आप जो है चूज़ कर लेना कि आपका जो है आप हिंदी में देना चाहते हैं typing test या फिर आप जो है इंग्लिश में देना चाहते हैं। तो यहाँ पे टाइपिंग स्पीड क्या रहने वाला है आपका, तो यहाँ पे देख सकते हैं पर मिनट में आपका पैंतीस वाट, थर्टी फाइव वाट आपको अगर आप इंग्लिश में टाइप कर रहे हैं, अगर आप इंग्लिश में टाइप कर रहे हैं तो थर्टी फाइव वर्ड आपको पर मिनट में यहाँ पे टाइप करना होगा। लेकिन आप अगर हिंदी में टाइप कर रहे हैं तो हिंदी में आपको तीस वर्ड यहाँ पे देख सकते हैं, तीस वर्ड यहाँ पे आपको टाइप करना होगा अगर हिंदी में अगर कर रहे हैं तो। तो अगर इंग्लिश में कर रहे हैं तो पैंतीस वर्ड एंड हिंदी में कर रहे हैं तो, तो आपको तीस वर्ड यहाँ पे टाइप करना होगा। तो आपके लिए जो सबसे ज़्यादा आप जिसमें आपका माहिर है, आप जहाँ पे आपका स्पीड ज़्यादा कुछ है वो वाला आप ज़रूर सिलेक्ट करना। यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश में ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है, यहाँ पे सिर्फ फाइव का अंतर है, पाँच वाट का जो है यहाँ पे अंतर है। तो यही सर बहुत ही इंपॉर्टेंट सर आपके लिए फैक्ट है। और भी कोई भी फैक्ट अगर रह गया है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, और कोई भी इन्फॉर्मेशन अगर चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम में मैसेज भी कर सकते हैं।